Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collectivereading है और आज हमारा ये क्वेश्चन है, what do they want fromyou, वो आपसे क्या चाहते हैं। सो, आज की ये रीडिंग सब लोगों के लिए ओपन है ऑफ कोर्स हमेशा की तरह, और बिल्कुल भी जेंडर स्पेसिफिक वीडियो नहीं है। आप इसको मेल के लिए देखें, फीमेल के लिए, सेम जेंडर के लिए भी देख सकते हैं। एंड रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है, सेपरेशन है, कांटेक्ट नहीं है, लेस कांटेक्ट है, um, अगर आपकी उनसे शादी हुई भी है और आप सेपरेशन से गुजर रहे हैं और आपको कन्फ्यूजन है, आप जानना चाहते हैं कि आखिर वो आपसे चाहते क्या हैं, सो यही हम जानने की कोशिश करेंगे। शुरुआत से पहले मैं हमेशा आप लोगों से ये कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। इस रीडिंग के आखिर में आप लोगों के लिए चैनल्ड मैसेजेस भी होंगे, सो कोशिश कीजिएगा कि रीडिंग को आखिर तक देखिएगा ताकि कुछ भी आप मिस ना करें। So let's start. Spirit हमें डिवाइनली गाइड कीजिएगा मेरे व्यूअर से वो क्या चाहते हैं, what do they want. Okay, we have Queen of Cups, Four of Cups, Ace of Cups. बहुत इमोशनल है I feel आप लोगों का कनेक्शन, बहुत ज़्यादा कप्स की एनर्जी है। What do they want? The Tower. मैं रिवर्सल्स नहीं पढ़ती हूँ, आप सब लोगों को पता होगा। So we have Two of Wands, Four of Wands. So ये आप लोगों का ट्विन फ्लेम कनेक्शन भी हो सकता है। The hermit, बहुत सारे आ गए। I feel कि हमें ये रख लेने चाहिए extra messages. So we have Six of Pentacles, Eight of Swords, Death and then King of Sword. So यहाँ पर सारे स्टार साइंस हैं। आप लोगों को पता है कि collectivereadings में सारे स्टार साइंस होते हैं, रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो I feel सबसे पहली चीज़ आपका प्यार, उन्हें आपके प्यार की बहुत ज़रूरत है। I feel कि आप उन्हें हील कर सकते हैं, वो चाहते हैं कि आप उन्हें हील करें। ये आपके लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग कनेक्शन है I feel, क्योंकि इस कनेक्शन ने आपकी एनर्जी को कहीं ना कहीं ड्रेन भी किया है। सो अगर ड्रेनिंग है तो आपने अपने लिए ज़रूर टाइम निकालना है ताकि आप अपनी एनर्जी को रीगेन कर सकें, रीबिल्ड कर सकें अपनी स्ट्रेंथ को। कोई भी कनेक्शन अगर आपकी एनर्जी को ड्रेन कर रहा है, आपकी एनर्जी फील्ड को ख़राब कर रहा है, डैमेज कर रहा है, सो उससे आपको डिटैच ज़रूर होना चाहिए। बट अगर ये कनेक्शन टॉक्सिक नहीं है तो फिर आप ज़रूर इसमें इन्वेस्ट करते रहिए, जैसे आपकी इंट्यूशन आपको बताती है। सो, पहली चीज़ तो यही नज़र आई है कि आपके पर्सन प्यार चाहते हैं आपका, उन्हें बहुत अच्छा लगता है आपका उनको उनकी केयर करना। आपने मुझे लगता है कि उनको जब गुस्सा आता है आप तब भी उन्हें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। आपने उनके गुस्से को, आपने उनका एक्सट्रीम देखा हुआ है एंड I feel कि वो ये बात आपकी सबसे ज़्यादा एडमायर करते हैं कि आपने उनके ट्रू कलर्स देखे हैं, उनको शदीद गुस्से में भी देखा है और बड़े पेशेंट रहे हैं आप इनके साथ। आप बहुत जेनरस हैं, बहुत काइंड रहे हैं। सो आपकी ये काइंडनेस उन्हें चाहिए, वो आपका ये अनकंडीशनल प्यार चाहते हैं। बहुत स्पेसिफिक मैसेज आ रहा है, मे बी उन्होंने काफ़ी सेल्फिशली बिहेव किया आपके साथ, आपसे प्यार लेते रहे लेते रहे लेते रहे और बदले में आपको सपोर्ट नहीं दी, उतना ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं किया जितना आपने किया। हॉट एंड कोल्ड रहे आपके साथ। जब दिल किया आपकी एनर्जी कंज्यूम कर ली, दिल किया आपकी एनर्जी एक्सपीरियंस कर ली और फिर गायब। कुछ इस तरह की एनर्जी भी फील हो रही है। बट I definitely सी कि आपके पर्सन भी आपसे बहुत प्यार करते हैं, डेफिनेटली प्यार यहाँ पर प्रेजेंट है। कभी कभार सेल्फिशली बिहेव करते हैं एंड I feel कि उनके कुछ रिलेशनशिप पैटर्न्स हैं जो ठीक नहीं हैं, जिन्हें चेंज करने की ज़रूरत है। कुछ लिमिटिंग बिलीफ्स या नेगेटिविटी कुछ है जिसे आपके पर्सन को बदलने की ज़रूरत है, ट्रांसफॉर्म होने की ज़रूरत है। एंड I feel के आप उनकी ज़िंदगी में वाहिद वो इंसान हैं जो उन्हें इंस्पायर करते हैं और कर सकते हैं चेंज होने के लिए, बदलने के लिए, बेहतर बनने के लिए। एंड I feel कि आप उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस लेकर आते हैं, क्लोजर देते हैं उन्हें, समझाते हैं उन्हें, गाइड करते हैं उन्हें। सो, आपके पर्सन आपसे प्यार चाहते हैं और वो कभी नहीं चाहते कि आप उनसे नफ़रत करें। ये इंसान आपसे वाकई ही बहुत ज़्यादा अटैच्ड हैं, बहुत प्यार है आपसे। I feel कि आप में से कुछ लोग शायद सेपरेशन से गुजर रहे हैं या स्टक है आप लोगों का रिलेशनशिप, आगे नहीं बढ़ रहा, बट आपके पर्सन आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि आप उन्हें सुनें। वो चाहते हैं कि वो अपने दिल की भड़ास निकालें। आ, आप पर गुस्सा नहीं, इन अ सेंस कि जो कुछ भी आज तक उन्होंने दबाया हुआ था डीप डाउन, जो उनके ट्रू कलर्स थे, इमोशंस थे, यानी डीप डाउन जो ट्रॉमास थे, जो पास्ट था, वो आपसे शेयर करना चाहते हैं। मे बी उन्होंने किया भी है बट बहुत ज़्यादा डीपर लेवल पर आपसे शायद कम्युनिकेट नहीं किया। वो करना चाहते हैं आपसे क्योंकि उन्हें बहुत अच्छा लगता है, उनका दिल हल्का हो जाता है जब वो आपसे बात करते हैं। एंड I feel कि वो आपसे ये कहना चाहते हैं कि मेरी बात सुनो, Just listen to me, मुझे कुछ कहना है। आई फील कि वो चाहते हैं कि आप बस काम होकर उनकी बात सुनें। आई फील कि आप ऑलरेडी बहुत उनके साथ पेशेंट रहे हैं, बहुत ज़्यादा पेशेंट रहे हैं। आई फील कि इस कनेक्शन ने आपको सिखाया ही पेशेंस है। बहुत स्पेसिफिक मैसेज था। सो, आपके पर्सन क्या चाहते हैं? प्यार चाहते हैं, लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं आपके साथ। I don't know कि वो किस तरह से आपके साथ बिहेव कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं, क्या चल रहा है आप लोगों के कनेक्शन में, बट आई डू सी कि वो आपके साथ लॉन्ग टर्म पोटेंशियल देख रहे हैं। उन्होंने चूज़ किया है आपको, उन्होंने प्यार किया है आपसे, और वो <clears throat> I am sorry, वो इन्वेस्ट भी करना चाहते हैं इस कनेक्शन में, वो आपको सपोर्ट भी करना चाहते हैं। कुछ लोगों की तो स्पिरिचुअल अवेकनिंग चल रही है विद द हर्मिट, ये बहुत स्पिरिचुअल कार्ड है। आई ऑल्सो फील कि वो आपके बिना लॉस्ट फील करते हैं। जब आपका प्यार नहीं होता, जब आपका साथ नहीं होता, तो उन्हें बहुत दुख होता है, अकेलापन महसूस होता है, लॉस्ट फील करते हैं, ढूंढते हैं आपको। They want you. What do they want from you? You. They want you. बहुत खूबसूरत रीडिंग है और बहुत डीप है एंड ऑफ कोर्स चैलेंजिंग भी है आप लोगों का कनेक्शन। सो आई फील कि आपके पर्सन अगर अभी आपसे कुछ कहते तो वो कहते कि just just stay calm, stay patient, stay with me, whatever I do, wherever I go, I will be back. वो आपसे ये कहना चाहते हैं कि हमारा ये कनेक्शन कभी ख़त्म नहीं होने वाला, चाहे हम जितना भी लड़ें, जो भी करें, जस्ट स्टे विद मी। वो यही चाहते हैं आपसे कि आप उनके साथ रहें, क्योंकि आपकी एनर्जी उन्हें काम करती है, काम डाउन करती है। आपका साथ, आई मस्ट से कि अगर इस वक्त, इस प्रेजेंट टाइम में उन्हें कोई काम डाउन कर सकता है तो वो सिर्फ आप हैं। So that's why they really want you. वो चाहते हैं कि आप हमेशा उनके साथ रहें। लेट्स सी कुछ ऑरेकल्स आप लोगों के लिए, वो और क्या चाहते हैं आपसे। We have forgiveness, wow. So वो चाहते हैं कि आप अनकंडीशनली उनसे प्यार करते रहें और उन्हें माफ़ करते रहें। दे नो कि समटाइम्स वो बहुत सेल्फिशली बिहेव करते हैं, दे नो उन्होंने बहुत गलत किया, बट वो चाहते हैं कि आप हमेशा उन्हें माफ़ करते रहें। This is so sweet. But ये डिपेंड करता है, वेरी करता है सिचुएशन टू सिचुएशन, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, क्योंकि समटाइम्स कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि जिनसे, जिनको माफ़ तो किया जा सकता है, बट उसके बाद फिर वो कनेक्शन वैसा नहीं रहता, फिर उसके बाद डिटैच होना पड़ता है। सो ये आप बेहतर जानते हैं कि आपकी सिचुएशन में क्या था, क्या वो माफ़ी के काबिल था या नहीं। So it all depends on you and your situation, सबके लिए वेरी करेगा, but they really want forgiveness. वो माफ़ी चाहते हैं, माफ़ी मांगना चाहते हैं, जो भी उन्होंने किया वो चाहते हैं कि आप उन्हें माफ़ कर दें। वो आपकी नफ़रत को अफोर्ड नहीं कर सकते।
That's what I see. वो कभी भी नहीं चाहते कि आप उनसे नफ़रत करें। Then we have grief, faith and soulmate. Wow, so मुझे पहले ही वाइब्स आ रही थी कि ये सोलमेट या ट्विन फ्लेम कनेक्शन है। बहुत सैड हैं, बहुत ज़्यादा पेन है, बहुत ज़्यादा दुख है। एंड आई ऑल्सो फील कि उन्होंने आपको बहुत ज़्यादा दुख दिया है, ग्रीफ में डाला है और इसी वजह से वो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं क्योंकि उन्होंने आपको ये दुख दिया है, आपको तन्हा छोड़ा। कुछ लोगों के लिए आई फील कि आपके इनसे बच्चे भी हैं, बच्चों को भी छोड़ा, आपको भी छोड़ा अकेला, उन्हें दुख है इस बात का। डेफिनेटली वो चाहते हैं कि आप फेथ रखें इस कनेक्शन पर, आप गिव अप कभी भी ना करें इस कनेक्शन पर, और उन्होंने भी इस कनेक्शन पर गिव अप नहीं किया है। वो आज भी आपसे उतना ही प्यार करते हैं जितना पहले करते थे और होपफुल हैं कि आगे चलकर चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। They really want you in their life. So कुछ और ऑरेकल्स आप लोगों के लिए देखते हैं क्या चाहते हैं। Alright, so we have chemistry and express your love. So बहुत क्लियर मैसेजेस आ रहे हैं। Go ahead and make the romantic gesture. There is a strong magnetic attraction here. So yes, strong bond है, strong connection है। जितनी मर्जी लड़ाई हो आप लोग फिर आ, सुलह कर लेते हैं। आई फील कि ऐसा बहुत दफ़ा हुआ है, पहले भी लड़ाई हुई है, आप बड़ी खामोशी से कूल, काम एंड कलेक्टिव रहकर सिचुएशंस को हैंडल करते हैं, उन्हें हैंडल करते हैं और फिर सुलह हो जाती है। बट आई फील कि कहीं ना कहीं आपकी एनर्जी ड्रेन होती है। ज़ाहिर है कि आप भी इंसान हैं, आप भी थक जाते हैं, समटाइम्स एग्जॉस्ट हो जाते हैं कि आखिर ऐसा कब तक चलता रहेगा। सो आई फील कि आपके पर्सन को इस बात की बहुत ज़्यादा रियलाइजेशन हो रही है, बट वो चाहते हैं कि मैं जैसा भी हूँ या जैसी भी हूँ प्लीज़ मुझे एक्सेप्ट कर लो, प्लीज़ मुझे मत छोड़ना। आई फील कि वो आपसे ये कहना चाहते हैं, they really want to say कि मुझे मत छोड़ना। आई नो मुझसे गलतियाँ होती हैं, I know I am not the best, या मुझ मैं बहुत बेहतरीन इंसान नहीं हूँ, but I really want you to stay. I feel कि वो आपसे ये कहते हैं, कहना चाहते हैं, शायद इतनी करेज नहीं है कि कह पाएँ, but they really want you to stay in their life. Now one last card, वो क्या चाहते हैं? वो वाकई ही आपको रखना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में, बट गलती हो जाती है उनसे, गलतियाँ इंसानों से होती हैं। मे बी आपके कनेक्शन में आप बड़े हैं, नॉट इन अ सेंस कि आपकी एज ज़्यादा है, इन अ सेंस कि आपका दिल बड़ा है और आप माफ़ करते हैं और आप इस कनेक्शन को मजबूत बनाते हैं। Then we have honesty is essential, speak with love and truth. So I feel कि आपके पर्सन आपको बताना चाहते हैं कि वो आपसे कितना प्यार करते हैं। Express your love, honesty is essential, soulmate, faith, बहुत खूबसूरत कार्ड्स हैं ये सारे। सो I feel कि वो आपको बताना चाहते हैं कि वो आपसे कितना प्यार करते हैं और आपसे भी वो प्यार चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आप उनसे कभी नफ़रत ना करें। थ्रू आउट इस रीडिंग में मुझे यही नज़र आया है कि आपके पर्सन डेफिनेटली आपको अपनी ज़िंदगी में रखना चाहते हैं। वो आपसे क्या चाहते हैं? आपको चाहते हैं। So this is very beautiful. वो आपसे कोई पैसा नहीं चाहते, कुछ और नहीं चाहते सिवाय प्यार के, क्योंकि आपका प्यार उन्हें कंप्लीट करता है। बहुत फुलफिलिंग है आपका साथ उनके लिए। And that's all they want from you, nothing else. कोई लस्ट नहीं है, कोई और बुरी इंटेंशन नहीं है। They just want you to be there, be there for them. So ये टोटली आपका डिसीजन होगा कि आपने रहना है या नहीं रहना है। अगेन मैं यही कहूँगी कि अगर टॉक्सिक सिचुएशन है तो डेफिनेटली कोई भी आपको इनकरेज नहीं करेगा। सो, ये कुछ चैनल्ड मैसेजेस जो मैं इंटुइटिवली आप लोगों के लिए निकाल रही हूँ। Let's see अगर वो कुछ आपसे कहते अभी तो वो क्या होता, कुछ और क्लैरिटी हमें मिल जाए। So let's start. First, let me carry your burden. तो उनकी ख्वाहिश है कि काश वो आपकी पेन, ग्रीफ, आपकी परेशानी, तकलीफ़ अपने कंधों पर ले लेते। I have mommy issues, so maybe mama's girl या मामाज बॉय हैं, मे बी इन्फ्लुएंस है मदर का उनकी, कोई ट्रॉमा भी हो सकता है मदर से रिलेटेड। सो आप देख लीजिए आपसे कैसे रेजोनेट किया ये। I fell for you even though you think I did not. So definitely उन्हें आपसे प्यार हुआ, डीप था, आपको चाहे लगे कि नहीं हुआ बट हुआ। I got my karma. So आपको हर्ट करने के बाद वो भी बहुत हर्ट हुए हैं किसी भी और तरीके से, बट they know कि ये उनका कार्मिक लेसन था आपको तकलीफ़ देने के बाद जो उन्हें मिला है। I will confess. So yes, express your love, honesty is essential and I will confess. वो आपसे कन्फेस करेंगे कि वो आपसे कितना प्यार करते हैं और आपकी कितनी इंपॉर्टेंस है। I want you more. Yes, they do want you. Your beauty and grace captivates me. और ये चीज़ मुझे पहले ही फील हो रही थी कि आप में एक ग्रेस है, आप बहुत डिसेंट हैं, क्योंकि आपकी बहुत कूल वाइब्स आ रही हैं आज मेरे व्यूअर्स के लिए। आज जिन कलेक्टिव्स की हम रीडिंग कर रहे हैं, आप लोग बड़े कूल हैं, कलेक्टिव हैं, बहुत काम है, आपको बड़ी ग्रिप है अपने इमोशंस के ऊपर। सो, आपकी ये ग्रेस, आपकी ये ब्यूटी उन्हें बहुत कैप्टिवेट करती है। Fantasizing about you.
The real me might disappoint your fantasy. Maybe उनकी रियलिटी ने पहले ही आपको डिसअपॉइंट किया, आपने कुछ और समझा था उनके बारे में, उनकी पर्सनालिटी के बारे में, और वो कुछ और ही निकले, बट स्टिल आपने अनकंडीशनली उन्हें प्यार दिया and they love that about you. This is true love. So उन्होंने पहली दफ़ा एक्सपीरियंस किया है true love. You open me up to my sensitivity. So yes, आप उन्हें ट्रिगर भी करते हैं, इंस्पायर भी करते हैं। All I do the whole day through is dream of you. So ये एक सॉन्ग भी है, अगर आप सुनना चाहें, बहुत अच्छा सॉन्ग है। सो, वो आपको ये बताना चाहते हैं कि वो आपके बारे में सोचते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं सोचते तो ऐसा नहीं है। डेफिनेटली आप दिन में कई बार उन्हें याद आते हैं, ऐसा नहीं है कि वो आपको बिल्कुल याद नहीं करते। तीसरी दफ़ा कंफर्मेशन आ रही है and I don't know, I don't know कि मैं क्या क्या बोल रही हूँ और कैसे बोल रही हूँ। सो सोलमेट ट्विन फ्लेम, ये तीसरी कंफर्मेशन आई है। ये कनेक्शन डेफिनेटली सोलमेट या ट्विन फ्लेम कनेक्शन है। I need a hug. This is sweet, my beloved. Dreaming about you all the time. दो दफ़ा ड्रीम का जिक्र हुआ है। आई फील कि आपने रिसेंटली उन्हें ख्वाब में देखा है या उन्होंने आपको ख्वाब में देखा है। ड्रीम्स के थ्रू आप लोग कनेक्टेड हैं। I am sinking between heaven and disaster. We both have work to do on ourselves. हम दोनों को ग्रो करने की ज़रूरत है, आ, अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत है, वो आपसे ये कह रहे हैं। I am sorry for not wishing you a happy birthday. Specific है ये मैसेज, मे बी आप में से किसी को उन्होंने बर्थडे विश नहीं किया। I will fight till the end. Video को मुझे दरमियान में ही स्टॉप करना पड़ गया क्योंकि मुझे बहुत ज़ोर से छींक आ गई, तो sorry for that. So I will fight till the end, वो आपसे ये कहना चाहते हैं। मे बी वो पहले रेडी नहीं थे फाइट करने के लिए इस कनेक्शन के लिए, but now they are ready and they want you to be with them, to, to stay with them. You are the only one for me. So वो आपसे ये कहना चाहते हैं कि आप ही हैं उनकी ज़िंदगी में, आपके अलावा और कोई नहीं है और ना ही कोई हो सकता है। I keep falling in love with you. I will call you. So ये बहुत खूबसूरत मैसेज आया है। अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है कुछ लोगों की, definitely they will reach out, वो आपसे बात करेंगे, कॉल करेंगे आपको और बस वो आपसे आपका प्यार चाहते हैं। सो, ये आप लोगों की रीडिंग थी, बहुत अच्छी रीडिंग थी ये। आई होप आप लोगों के लिए इसमें कुछ हेल्पफुल रहा। अगर रहा तो मुझे आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप लोग जो भी अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं, न्यू लव, ट्रू लव, आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.